Hello students, good morning, कैसे हो? आज देखिए, कल हमने maths में after, before, between का वर्क किया था उसके बाद हमने क्या किया था? write the ascending order उसके बाद आज हम करेंगे write the descending order descending order मतला, सबसे पहले जो सबसे बड़ा नमबर, फिर उसके बाद उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा ठीक है? उपर से नीचे की तरफ आते हैं अब देखिए, हमें इसमें से सबसे बड़ा नमबर देखना है सबसे बड़ा नमबर कौन सा है? 95, जो सबसे बाद में आता है वो सबसे पहले यहां पर आएगा 95 में देखिए लिख रही हूँ 95 अब उसके आद फिर हम नमबर चेक करते है 95 के बाद हमें क्या दिख रहा है? 95 के जोटा, उसको आएगा 73 यह आगया 73 उसके बाद फिर क्या आएगा? देखते हैं, इसमें 48 उसके बाद क्या आएगा? फिर हम चेक करते हैं सारे नमबर फिर हमें दिखाई दे रहा है 39 फिर हमें सबसे लाज्ट में क्या दिखाई दे रहा है? इसमें क्या खरते हैं? हम नीचे से ऊपर की तरफ के नंबर लिखती हैं और इसमें हम ऊपर से नीचे की तरफ देखें सबसे लास्ट में जो नंबर होता है वो सबसे फस्ट में आ जाता है फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा नंबर फिर सबसे चुछा आप देखिए यहां पर आपको क्या निम्मर दिखाई दे रहा है सबसे पहले सबसे बड़ा निम्मर कौन सा दिखाई रहा है 99 ठीक है 99 दिखेंगे उसके बाद 87 फिर 63 57 उसके बाद 25 यह क्या हो गया हमारा descending order है अपको अपनी notebook में करना है ascending order हो गया था अभी अपको descending order करना है अब आज हम उसके बाद book करेंगे ओके यह है हमारी mathematics की class second की book ठीक है class second की mathematics की book ओके अब हम book start करेंगे